हाई गाईज सबसे पहले तो आपका स्वागत है माई यूटूब चैनल पिजन लवर्स पर सो गाईज तो आज की वीडियो में मैं आपको फैंसी पिजन्स के कुछ कबूतरों का शौक करना चाहता हूँ और मैं बहुत दिनों के बाद वीडियो अपलोड कर रहा हूँ तो गाईज चलते हैं वीडियो की तरफ तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्क्राइब नहीं किया है तो सब्क्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि अगली वीडियो तो आप तक आसानी के साथ पहुच जाए फर्स्ट पेयर जेकोबी तो गाईज आप इसका शौक कर रहे हैं इसक्रीन पर देख रहे हैं बहुती ब्यूटिफूल पेयर है गाईज बात करें इसके जेक की जेसर के ऊपर शेरो की तरह बाल है कितना ही ब्यूटिफूल और प्यारा है तो इसको करीब से देखाते हैं यह देखिए गाईज यह इसको देखिए सिकंड पेयर नेकपाई पॉडर तो गाईज आप इसको इसक्रीन पर देख रहे हैं और यह फुल मारकिंग में है येलो कलर में और बात करें इसके पाउच की तो बहुत शांदार है बिल्कुल भरा हुआ है आप देख सकते हो और इसके पैर के बॉटम की बात करें तो बहुत ही ब्यूटिफूल है वह बिल्कुल लंबे-लंबे आपको दीखी रहे होंगे गाईज तो चलते हैं हट पेयर पाउडर ही की दोसरी नसल है इसका शोक कीजिए और मैं बता दूँ इसके पाउच जो है वो निकपाई पाउडर से भी बढ़ कर हैं और इसकी साइज भी उससे बढ़ी है और यह दुन पठें अभी तयार हुए है यह देखिए आप देख सकते हो तो मैं चलता हूँ आपको अगली अगले पेयर कि तरफ लेकर वो भी तीसरी नसल है पाउडर ही कि यह रहा है इसका शोक कीजिए आप देखिए यह भी सब फुल मार्किंग में है इसके पाउच भी किसी से कम नहीं है और पैर के बाटम की बात करें वो भी पहले ही जैसे हैं बिलकुल इसमें एक डिफरेंट है वो बलेक क अंदार हैं अब लिए चलता हूँ मैं आपको अगली वीडियो की तरफ उसका नाम है यह आप स्क्रीन पर देख रहे हो यह इसका नाम है हंगेरियन यह आप देख रहे हैं हंगेरियन यह बलेक कलर का है और यह थोड़ा ब्राउन में बात करें इसके साइज की तो हंगेरियन में भी कई तरह के हंगेरियन होते हैं हाउस हंगेरियन है और एक छोटी साइज की भी हंगेरियन आते हैं और एक और हंगेरियन आता है तो यह बड़े हैं और सर के जो ऊपर चोटी है उसके बॉटम के बात करें तो वह भी बहुत लंबे-लंबे हैं आप देखिए गाई इस करीब से वह बिल्कुल किनारे वाला वो तो बहुत ही शानदार दिख रहा है यह बलेक कलर में सिराजी है आप देखिए गाई इसको शोप कीजिए मैं आपको इसका चिक दिखाता हूं इसके नहीं बट दोसरे के लब दोसरे पेर का चिक है सिल्वर कलर में हाथ से दाना उठा रहा है आप देखिए चलते हैं अगली वीडियो की तरफ आपको लेकर यह इ जी अगला जो आगे वाला है वो मिल है पीछे वाली जो फिमेल मादा है और आप देख रहे हो यह अंडे ही गिराने वाले हैं और बात करें इंडियन और अमेरिकन फैंटल के फरक की तो इसके दुम के जो पोच होते हैं इंडियन के वह उसमें स्टार टाइप बना होता है और पेर के बॉटम बिल्कुल शांदार है इस पेर के और अमेरिकन में वो इस्टार टाइप जो रहता है वो नहीं बनाए रहता आप देख सकते हो फीमेल तो ज्यादा अच्छा है फीमेल से आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और चैनल को सब्क्राइब करना मत बोलना वीडियो को आज यही पर खतम करते हैं